नमस्कार, जय हिंद, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इससे पिछले वीडियो में हम देख चुके हैं कि हम कैसे चेक कर सकते हैं कि क्या हमारा aadharcard हमारे pancard से लिंक है या नहीं है। अगर आपका aadharcard आपके pancard से लिंक नहीं है तो आप उसे लिंक कैसे कर सकते हैं। सिंपली आपको IncomeTax की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, जिसका यूआरएल रहेगा W W dot income tax dot G O V dot in. जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने efilling IncomeTax की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब आपने जहाँ से क्या करना है, आपके सामने यहाँ पे एक थर्ड नंबर पे ऑप्शन होगा लिंक आधार, आप इस पर क्लिक कर दें। जैसे आप इस हमारे सामने एक नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी, जहाँ पे आपने अपने pancard, अपने aadharcard को एंटर करना होगा और वैलिडेट करना होगा।
पे क्लिक करेंगे।
तो जहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आपका आधार के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक है तभी आप सकते हैं, अदरवाइज़ आप इस स्टेप को फॉलो नहीं कर सकते हैं। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं, जहाँ पे आपको अपना pancard एंटर करना होगा, जहाँ पे अपना aadharcard एंटर करना होगा और नेक्स्ट जहाँ पे आपको वैलिडेट करना होगा। तो वैलिडेट वाला जो ऑप्शन है, अभी जैसे हम अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे उसके बाद आपके सामने यह ऑप्शन एनेबल हो जाएगा। इससे पहले जहाँ पे आप देख सकते हैं, गवर्नमेंट ने जहाँ पे कुछ ऐसी कैटेगरीज रखी हैं जिनको Aadhar PAN लिंक से एग्जेम्प्ट रखा गया है, उनके लिए गवर्नमेंट ने छूट रखी है कि वो अपना Aadhar PAN लिंक करवा भी सकते हैं, अगर नहीं करवाना चाहें तो नहीं भी करवा सकते हैं। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं following categories are exempted from the Aadhaar PAN linking. तो नंबर वन एनआरआईज, जितने भी एनआरआईज हैं अगर वो अपना आधार पैन से लिंक करवाना चाहते हैं तो वो करवा सकते हैं, अदरवाइज़ उनके लिए मैंडेटरी नहीं है। Not a citizen of India, जो कि इंडिया का कोई सिटीज़न नहीं है तो वो उसके लिए कोई मैंडेटरी नहीं है। एज अप ग्रेटर देन, अगर किसी की एज 80 साल से ज़्यादा कोई ऐसा नागरिक है तो उसे भी एग्जेम्प्ट है, उसके लिए मैंडेटरी नहीं है। वो थ्रू आउट इंडिया में कहीं पे से भी बिलोंग करता है तो उसके लिए मैंडेटरी नहीं है। इसके बाद कुछ ऐसी स्टेट्स और यूटी भी हैं जिनको गवर्नमेंट ने एग्जेम्पशन दे रखी है, जैसे असम, मेघालय, इवन जम्मू एंड कश्मीर यूटी में भी लोगों को एग्जेम्पशन है कि वो अपना Aadhar PAN लिंक कर सकते हैं अगर वो कराना चाहें, अदरवाइज़ उनके लिए ज़रूरी नहीं है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। अब हम इन्फॉर्मेशन अपनी फिल कर लेते हैं। इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद सिंपली आप वैलिडेट पे सकते हैं।
पे देख क्लिक करें।
हमने अपने pancard को भी एंटर कर लिया है, अपने aadharcard को भी एंटर कर लिया है। वैलिडेट का ऑप्शन जहाँ पे एनेबल हो चुका है। अब आपने जहाँ पे वैलिडेट के ऑप्शन नेक्स्ट आप जहाँ पे देख सकते हैं, हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया गया था।
पे क्लिक करें।
ओटीपी को हमने जहाँ पे एंटर कर लिया है। ओटीपी एंटर करने के बाद जहाँ पे आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, आपने कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे हमारे सामने नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी ई पे टैक्स। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे ओटीपी को सक्सेसफुली वेरीफाई कर लिया है। अब हमें पेमेंट करने के लिए नेक्स्ट स्टेप कंटिन्यू पे क्लिक करना है, जहाँ पे आपका pancard शो होगा, जहाँ पे आपका नेम शो होगा। तो नेक्स्ट आपने जहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप जहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपके सामने जहाँ पे नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी।
नेक्स्ट आपने जहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है, IncomeTax, एडवांस टैक्स, जहाँ पे आप देख सकते हैं, जहाँ पे आपने प्रोसीड पे क्लिक करना है, आपने जहाँ पे क्लिक नहीं करना है। तो जैसे आप जहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी, जहाँ पे हमें अपने पेमेंट मेथड को चूज़ करना होगा। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा पेमेंट मेथड हमें जहाँ पे चूज़ करना होगा, उससे पहले अपना असेसमेंट ईयर, तो जहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे तो जहाँ पे आपने अपना जो असेसमेंट ईयर है उसे आपने 2023-24 को ही सिलेक्ट करना है। अपने असेसमेंट ईयर को सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद जहाँ पे आप देख सकते हैं आपको जहाँ पे टाइप ऑफ पेमेंट, जो जहाँ पे पेमेंट टाइप है उसे आपने सिलेक्ट पे क्लिक करना है। सिलेक्ट पे क्लिक करने के बाद मैंने आपको बताया था आपने जहाँ पे पहले ही ऑप्शन को क्लिक करना है अदर रिसीप्ट्स 500, तो आप इस पर इसे सेलेक्ट कर लें और किसी जहाँ पे मेजर हेड को सिलेक्ट ना करें। तो सिलेक्ट करने के बाद जहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बाद नेक्स्ट आपको यहाँ पे क्या करना होगा, जहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं दाईं साइड लास्ट में आपको एक कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर दें। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो जहाँ पे आप देखेंगे कि हमारी जो फ़ी है वो जहाँ पे कंपोनेंट वाइज आपको बताई जाएगी कि आपसे कितनी फ़ी चार्ज की जाएगी। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं वन थाउजेंड जो फ़ी होगी वो जहाँ पे आपसे चार्ज की जाएगी। इसके लिए आपने अब जहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप जहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके पास सामने जहाँ पे बहुत सारे मेथड्स आ जाएंगे, जिन मेथड्स के जरिए आप अपनी पेमेंट को कंप्लीट कर सकते हैं। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर वन आपके सामने नेट बैंकिंग रहता है, debit card, pay add, bank counter. तो इस तरीके से आप पेमेंट गेटवे को चूज़ कर लें, जहां से आप जिस भी मेथड से पेमेंट करने जा चाहते हैं आप उसी पेमेंट को जहां से ऑप्ट कर सकते हैं। तो जहां पे आप देख सकते हैं किसी भी मेथड को आप जहां से ऑप्ट कर सकते हैं, जिस पे भी आप क्लिक करेंगे। अदरवाइज जहां पे पेमेंट गेटवे पे क्लिक कर दें तो जहां पे भी आप देखेंगे आपके सामने जहां पे दो ऑप्शन आएंगे, फेडरल बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक। तो इस तरीके से आप किसी भी बैंक को जहां से सिलेक्ट कर सकते हैं।
इस तरीके से आप बड़ी।
आसानी के साथ अपनी फ़ी पे कर सकते हैं। फ़ी पे करने के बाद आपको एक एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट मिल जाएगी, आप उसे संभाल के रख लें। तीन या चार दिन के बाद आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका आधार कार्ड पैन कार्ड के लिए जो आपने फ़ी पे की थी क्या वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है। नेक्स्ट आप फिर से अपना आधार पैन के लिए लिंक करने की कोशिश करेंगे, आपकी फ़ी ऑलरेडी पे हो चुकी होगी, आप आसानी के साथ अपने आधार कार्ड को अपने पैन कार्ड से लिंक कर सकते हैं। इस तरीके से यह सारा प्रोसेस होगा। इस प्रोसेस को पूरा कंप्लीट होने में तीन से चार दिन का समय लगता है। तो इसलिए अगर अभी तक आपने अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक नहीं किया है तो इमीडिएटली आप अपने आधार को अपने पैन से लिंक कर लें। तो इसमें आप net banking, debit card, credit card, किसी भी पेमेंट मेथड से वन थाउजेंड की पेमेंट करके अपना आधार पैन लिंक कर सकते हैं। I hope आपको ये सारा प्रोसेस अच्छे से समझ आ चुका होगा। इन स्पाइट ऑफ that अगर अभी भी आपके मन में किसी भी प्रकार की कोई क्वेरी है आप मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, डेफिनेटली आपकी इसके ऊपर हेल्प की जाएगी। Thank you, thank you for watching, take care. मिलते हैं जल्दी एक न्यू अपडेट में।